हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का वेलकम करता हूँ मेरे और आपके YouTube channel Vidhata nursing home gardening पे। जो प्लांट आप देख रहे हैं, ये प्लांट मैंने मेरी कलेक्शन में अभी नए ऐड किए हैं। कुछ कैक्टस के प्लांट है, अराउंड 15 प्लांट है डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के, और इसमें पाँच प्लांट एक ही वैरायटी के हैं जो कि गोल्डन बैरल के हैं, वाइट कलर के कांटों में। इनके लिए मैंने पोट तैयार किए हैं। पोट के बेस में मैंने छोटे-छोटे पीसेस थर्मोकोल के टुकड़े डाले हैं। ये पोट को ड्रेनेज होल को अच्छे से कवर कर लेंगे और साथ में मिट्टी को और एक्स्ट्रा वाटर को ड्रेन करने में हेल्प करेंगे। सभी पोट्स को मैंने तैयार कर लिया है और उनके बेस को भी तैयार कर लिया है। सारे प्लांट्स को मैंने मेरे बॉक्स से बाहर निकाल दिया है। लगभग ये चार से पाँच दिन से मिट्टी में से निकाल कर रखे हुए हैं। आज मैं इन्हें रिपोर्ट कर दूंगा। कैक्टस का जो सॉइल मिक्सचर मैंने बनाया है, इसके अंदर वन पार्ट रिवर सैंड का है और वन पार्ट बालू रेत, जिसे सैंड भी बोलते हैं, वो लिया है। और कुछ मैंने मोटे साइज़ की बारीक टुकड़े लिए हैं, जिसे हम बजरी बोलते हैं, और ये जो कंस्ट्रक्शन साइट होती है उस जगह इजीली मिल जाती है। मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन होनी चाहिए, क्योंकि अगर कैक्टस में पानी रुक जाता है तो कैक्टस प्लांट मर जाता है। कैक्टस प्लांट को ज़्यादा पानी की नीड नहीं होती है, इसीलिए जो सॉइल मिक्सचर हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो बिल्कुल वेल ड्रेन होना चाहिए। मैं मेरे प्लांट को पोट में शिफ्ट करूंगा और उसके चारों साइड किसी भी औजार की हेल्प से उस मिट्टी को अच्छे से सेट कर देंगे, ताकि सॉइल मिक्सचर के अंदर किसी भी तरीके का कोई एयर पॉकेट ना बचे, उससे पानी की कलेक्शन नहीं रहेगी। और जो सॉइल मिक्सचर मैंने बनाया है उसमें छोटे-छोटे टुकड़े मैंने कोयले के भी डाले हैं और थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट भी डाला है, ताकि प्लांट को न्यूट्रिशन मिल सके।
cactus plant को ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत होती है तो जैसे ही मेरे प्लांट रिपोर्ट के शौक से बाहर आएँगे तो मैं उन्हें फुल सनलाइट में शिफ्ट कर दूँगा। कैक्टस प्लांट को गर्मियों में हफ़्ते में दो बार पानी देना होता है, क्योंकि इन्हें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप कैक्टस प्लांट को ज़्यादा पानी डालेंगे तो प्लांट मर जाते हैं ओवर वाटरिंग के कारण, क्योंकि जो कैक्टस होता है इसके अंदर काफ़ी सारा पानी पहले से स्टोर करके रखा होता है। अगर हम उसे ओवर वाटर देते हैं तो प्लांट की जड़ें ख़राब हो जाती है और उसके कारण प्लांट मर जाता है। अगर आप भी आपके टेरिस पे कैक्टस प्लांट को ग्रो करते हैं तो इनकी मेंटेनेंस और केयर करना बहुत ही इजी होता है और ना इनमें ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत होती है। कैक्टस प्लांट की प्रोपोगेशंस जो है वो बहुत ही इजी होती है कुछ प्लांट की तो, क्योंकि उन्हें उनकी कटिंग से भी ग्रो किया जा सकता है और उनके साइड से भी छोटे साइज़ के प्लांट अपने आप निकलते रहते हैं। बहुत ही कम प्लांट ऐसे होते हैं जिन्हें आप उनकी कटिंग से ना ग्रो कर सके या उनमें छोटे साइज़ के बच्चे ना निकले। और जिन प्लांटों में बच्चे नहीं निकलते हैं उन्हें सीड से ही ग्रो किया जाता है, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होता है। जो प्लांट सीड से ग्रो किए जाते हैं उनकी ग्रो ग्रोथ बहुत ही स्लो होती है। वैसे तो सभी कैक्टस प्लांट की ग्रोथ बहुत स्लो होती है, बट कुछ कैक्टस प्लांट की प्रोपोगेशन बहुत ही इजी होती है, इसलिए वो जल्दी ग्रो कर जाते हैं। और कुछ की बहुत ही डिफ़िकल्ट होती है, जैसे कि गोल्डन बैरल कैक्टस। ये जो कैक्टस है मेरा स्क्रीन पे, गोल्डन बैरल की वाइट स्पाइन की वैरायटी है। ये कैक्टस बहुत ही रेयर होता है और दिखने में भी बहुत सुंदर होते हैं, बट आप इन्हें ग्रो सिर्फ इनके सीड से ही कर सकते हैं, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होता है। कैक्टस प्लांट फरवरी से लेके मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई तक बहुत अच्छे फ्लावर देते हैं और इनके फ्लावर भी मल्टी कलर के होते हैं। मैंने मेरे सभी कैक्टस प्लांट को नए पोट में शिफ्ट कर लिया है। अब मैं इन्हें एक बार अच्छे से पानी दूँगा और एक वीक के लिए इन्हें मैं छायादार एरिए में रख दूँगा ताकि ये अच्छे से सरवाइव करे और उसके बाद मैं इन्हें फुल सनलाइट में शिफ्ट कर दूँगा। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।